हेलो एंड welcome guys, आज की इस वीडियो में आपके लिए लेकर आए हैं अल्टीमेट क्वालिटी के rottweiler के पपीज़। जो इन पपीज़ का फादर है वो Serbia से डायरेक्ट इंपोर्ट है, ब्लैक timit tor नाम है उसका। timit tor ब्लड लाइन से ये बिलोंग करते हैं और जैसा कि ब्लड लाइन timit tor है तो आप उसका देख सकते हो प्रभाव पड़ रहा है वीडियो के अंदर, कितने ब्रॉड हेड साइज़ के पपीज़ हैं। मेरे को वैसे वीडियो में ज़्यादा बोलने की ज़रूरत नहीं है, डॉग जो पपीज़ हैं वो अपने आप दिखा रहे हैं कि वो कैसे हैं, बट फिर भी कुछ लोग ऐसे होते हैं जो फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं या फिर rottweiler के बारे में नहीं जानते, उनको बता देता हूँ, थोड़ा बहुत जाना चाहते हो कि कितने तगड़े हेड साइज़ के पपीज़ जा रहे हैं ये। इनका बॉडी वेट चेक कर सकते हो, हेल्दी एक्टिव पपीज़ हैं। फादर इनका डायरेक्ट इंपोर्ट है, जहाँ पे इंपोर्ट नाम आ गया वहाँ पे इंडिया में तो वैसे ही उसकी वैल्यू बढ़ जाती है, बट फिर भी आपके सामने भी क्वालिटी दिख रही है, कितने तगड़े हेड साइज़ के, कितने मोटे बोन साइज़ के, बॉडी वेट भी अल्टीमेट जा रहा है। आप इसकी हेड प्रोफाइल चेक कर सकते हो, कितना पंच फेस है, मजल चेक कर सकते हो, ईयर का साइज़ एंड पोज चेक कर लीजिए, बोन साइज़ कितना अच्छा बोन साइज़ आ रहा है इनका, and body weight, body weight तो आप खुद देख लीजिए। अभी ये सिर्फ 50 डेज़ के अराउंड होंगे पपीज़ और अभी से ये अपनी ब्लड लाइन को दिखा रहे हैं कि ये किस ब्लड लाइन से बिलोंग करते हैं। ऐसे नहीं कि फादर झूठ मूठ में बोल दिया इंपोर्ट है, वाकई में इंपोर्ट है। अगर आप फिर भी, मैंने बोल दिया आपको फादर इंपोर्ट है, बट फिर भी आप उसकी मदर को ज़रूर चेक कीजिए। किसी भी पपी किसी भी ब्रीड का आप ले रहे हो, कोई भी ब्रीड हो, ज़रूर से आपको मेरे ख्याल से आपको ज़रूर चेक करना चाहिए कि जो पपीज़ हैं उनकी मदर कैसी है, क्योंकि वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है इसमें।
सो गाइज़, अगर आप एक rottweiler लेने के बारे में सोच रहे हैं तो इस बात का ज़रूर से ख्याल रखिएगा कि आपको उसके मदर फादर के बारे में पता हो। जो हमारे पपीज़ हैं उनका अपने फादर देखा ही होगा, ब्लैक timit tor है, Serbia से इंपोर्ट है और मदर भी काफ़ी अच्छी सुंदर प्यारी क्वालिटी में है। तो इतन, इसका body weight I think around होगा 50 केजी के अराउंड या प्लस हो सकता है, बट बहुत प्यारा डॉग है, बहुत ही स्वीट है, अग्रेसिव नहीं है। कोई स्ट्रेंजर आता है देन अग्रेसिव है। अभी देखो कैसे सारा दिन खेलने के लिए रेडी रहती है ये। अगर आपको इस टाइप का एक तगड़ा rottweiler चाहिए तो आप एक सस्ते प्राइस में उसको एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हो।
गाइज़ ये एक फीमेल rottweiler है, बट फिर भी आप इसका बॉडी वेट चेक कर सकते हो, इसकी ओवरऑल ग्रोथ चेक कर सकते हो, head size, ears, bone size and जो ये मोटी तगड़ी हो रखी है ये जेनेटिकली है। मतलब मैं खाना सभी को बराबर डालता हूँ, बट इसकी जो जेनेटिक्स हैं वो है ही मोटे तगड़े, उसमें क्या कर सकते हैं। अगर आप इसको थोड़ा कम चिकन भी डालोगे तब भी ये मोटी ही रहती है। मैंने ये एक्सपेरिमेंट कर लिया है इसके ऊपर, मेरे पास ये अभी एक साल से ऊपर हो गया है, इसको होने वाला है एक साल से ऊपर, तो ये पतली होती ही नहीं है, जेनेटिक ही इसके ऐसे हैं। अभी कुछ लोग सस्ते वाले डॉग ले लेते हैं, फिर उनको खिलाते रहते हैं, ये जी मोटा नहीं हो रहा, मोटा नहीं हो रहा, कैसे करें मोटा, अरे भाई वो होगा ही नहीं, जेनेटिक ही नहीं है उसके। अब ये देख लीजिए इसको, अब मैं क्या देता हूँ इसको, कोई स्पेशल डाइट थोड़ी ना देता हूँ, बट ये फिर भी कितनी मोटी तगड़ी है। इसी वजह से मैं बोलता हूँ कि ज़रूर से चेक कीजिए उसके मदर फादर, उन्हीं के ऊपर पपी को बनना है। अगर उसके जेनेटिक ही अलग होंगे तो वो कैसे बन जाएगा एक मोटा तगड़ा सा पपी।
बट जो हमारे पपीज़ हैं, अभी आप इनको देख लीजिए, अभी ये मोटे तगड़े हैं और रहेंगे भी मोटे तगड़े अगर आप इनको अच्छी डाइट डालोगे तो, क्योंकि फादर मदर में कोई भी कमी नहीं है, सो पपीज़ में भी कोई कमी नहीं रहनी चाहिए। बाकी ओनर के ऊपर डिपेंड होता है कि वो उनको किस तरीके से डाइट दे रहे हैं। आपका रखने का तरीका बहुत डिपेंड करता है, आप उनको एक्सरसाइज दे रहे हो या नहीं दे रहे हो, आ, कहीं केज में तो नहीं डाल के रख रहे, क्योंकि केज में डालने से या फिर चेन में डालने से, बांध के रखने से बहुत बहुत मैटर करता है उनकी ग्रोथ के ऊपर। वो उनकी ग्रोथ नहीं हो पाती, उनको खेलना दौड़ना ज़रूर चाहिए। अभी ये पकड़ के रखने पड़ रहे हैं, नहीं तो रुकते नहीं हैं, भाग जाते हैं इधर उधर, उठाना पड़ रहा है इनको। अपने वीडियो में देखा होगा, रुकते नहीं हैं हाथों में कि आप केज में डालो या इनको पकड़ के रखो। तो आई थिंक आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। कॉन्टैक्ट नंबर डिस्क्रिप्शन में, आप हमें इन पपीज़ के लिए कॉन्टैक्ट कर सकते हो।